Hello friends, welcome back to Avi classes. Abhi classes में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं, जो कि एग्जाम का पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा, ताकि मैं जो आप लोगों को समझाऊं आप लोग इजीली समझ सके। मैं आज आप लोगों के लिए न्यू टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं, जो कि Percentage यानी कि प्रतिशत के बारे में बताऊंगा कि आप लोग एग्जाम में कैसे with in the time percentage का क्वेश्चन जो रहेगा उसको सोल्व कर सकेंगे। तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें सबसे पहले हम लोग का समझना क्या है कि Percentage का मतलब क्या होता है। Percentage मीन्स जैसे हम लोग Percentage लिखते हैं ऐसे Percentage यानी कि क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है हिंदी में, प्रतिशत, प्रतिशत है कि नहीं। यानी कि हम लोग पर मतलब क्या होता है ऐसे, सेंटेज मतलब हंड्रेड, मतलब Percentage का जो वैल्यू हम लोग लिखेंगे क्या लिखेंगे, Percentage मतलब डिवाइडेड बाय हंड्रेड, इसका मतलब ऊपर कितना वन, प्रतिशत मतलब प्रति मतलब ऐसे हम लोग देंगे और डिवाइडेड बाय हंड्रेड, मतलब Percentage जहां भी आप लोग को दिखेगा वहां पे आप लोग क्या देंगे वन बाई हंड्रेड, प्रतिशत जहां भी दिखा वन बाई हंड्रेड। उसके बाद क्या है इसमें हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या होता है, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू हमेशा वन होता है, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू हमेशा वन होता है। ये दो चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा। मतलब मतलब प्रतिशत में क्या होता है कि हम लोग का Percentage जहां भी आएगा वन बाई हंड्रेड लिखेंगे और कोई भी चीज़ को कंसिडर करेंगे तो Percentage को हंड्रेड में हम लोग कंसिडर करेंगे, ठीक है। इस दो चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें क्या है। मैं आप लोगों को फॉर्मूला नहीं बताऊंगा। पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया है if x is eighty percent of y what percent of x is, मतलब यहाँ दिया है कि एक्स वाई का अस्सी प्रतिशत है, यानी कि हम लोग क्या दिया यहाँ पे देखिए एक्स और वाई दे दिया है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है एक्स वाई का अस्सी परसेंट Percentage है, इसका मतलब ये हंड्रेड होगा तो ये कितना होगा अस्सी होगा, यही बोला है ना। मतलब Percentage में हम लोग हंड्रेड हमेशा लेंगे, तो वाई हंड्रेड है तो ये एक्स कितना होगा अस्सी होगा। ये बोला है कि वाई का अस्सी Percentage है, यानी सौ में ये अस्सी है, इसका मतलब ये है कि ये सौ है तो ये अस्सी है। तो यहाँ पे हम लोग काटेंगे तो कितना टाइम में जाएगा फोर टाइम्स, और ये फाइव, ट्वेंटी से कटेगा तो ट्वेंटी फाइव जाए हंड्रेड, ट्वेंटी फोर जा एट्टी, यानी कि फाइव और फोर और फाइव। अब क्या बोला हम लोग का इसमें, यहाँ पे हम लोग समझ गए ना, यहाँ पे y का बोला है कि y का अस्सी परसेंट एक्स है, तो y अगर हंड्रेड है तो अस्सी परसेंट होगा तो ये अस्सी होगा, ठीक है ना। तो हम लोग उसके बाद ट्वेंटी सिक्स को काटे तो फाइव और ट्वेंटी सिक्स से कट करें तो फोर, यानी कि x फोर होगा, y कितना होगा फाइव होगा। उसके बाद क्या बोला यहाँ पे what percent of x is y, मतलब y जो है कितना Percentage है विथ रिस्पेक्ट टू x, तो y का भाग हम लोग कितना है फाइव है, और किसका रेस्पेक्ट में देखना है हम लोग का x का रेस्पेक्ट में देखना है, तो x का कितना है फोर है। और Percentage में जब भी लाना होगा आप लोग को, जब भी, भी कोई वैल्यू Percentage में फाइंड करना होगा तो Percentage के साथ साथ क्या आएगा हंड्रेड आएगा। आप लोग इतना ध्यान में रखिए, जब भी कोई वैल्यू Percentage में यानी प्रतिशत में फाइंड करने के लिए बोलता है तो Percentage के साथ में आप लोग हंड्रेड भी लाइएगा।
जहां percentage फाइंड करना है वहां साथ में हंड्रेड आएगा, ठीक है ना। यानी इसका वैल्यू कितना होता है वन, अल्टीमेटली वन से यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो percentage में जब लाना है तो percentage के साथ में हंड्रेड। तो यहाँ पे हम लोग क्या में वैल्यू फाइंड करना है, ऑप्शन हम लोग का percentage में दिया, यानी वैल्यू हम लोग का percentage में फाइंड करना है। तो फाइव हम लोग का किसका वैल्यू फाइंड करना है, वाई का, जिसका वैल्यू फाइंड करना है वो ऊपर रहेगा, और जिसके रेस्पेक्ट में फाइंड करना है यानी कि एक्स का रेस्पेक्ट में फाइंड करना है तो उसका वैल्यू नीचे रहेगा। उसके बाद percentage में लाना है तो हम लोग क्या लाएंगे, हंड्रेड साथ में, उसके बाद percentage. अब देखिए इसको कैंसिल कीजिए कितना बार में, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव फाइव जब कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव percentage. ये हम लोग का आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा इसमें, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे क्या था, y का अस्सी परसेंट एक्स है, y का कितना परसेंट एक्स है, y का अस्सी परसेंट एक्स है। तो अगर ये सौ है, percentage मतलब हमेशा सौ, सौ है तो ये अस्सी है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं ट्वेंटी से कट ये भी हो जा रहा है, ट्वेंटी से ये भी ये भी हो जा रहा है, तो ट्वेंटी से करेंगे तो फाइव टाइम्स में और ट्वेंटी से करेंगे तो फोर टाइम्स में हो गया। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ बोल रहा है कि y कितना परसेंट है, किसका रेस्पेक्ट में, x का रेस्पेक्ट में y कितना percentage है। तो हम लोग y का वैल्यू कितना है, फाइव है, और x का वैल्यू कितना है, फोर है, फाइव बाई फोर लिख दिए। जिसका वैल्यू फाइंड करना है वो ऊपर रहेगा, जिसके रेस्पेक्ट में फाइंड करना है वो नीचे। और जब भी percentage में निकालना है तो हम लोग कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड परसेंट से। उसके बाद फोर से देख रहे हैं ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स में कट हो जा रहा है, और ट्वेंटी फाइव में फाइव से इंटू करने से वन ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी डी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है if 120 is 20 percent of a number then 120 of that number will be, मतलब if x one twenty is 20 percent of a number, मतलब 20 परसेंट किसी नंबर का 120 है। ये क्या बोल रहा है, किसी नंबर का 20 परसेंट कितना है, 120 है। तो यहाँ पे पूछा है कि then 120 percentage of that number will be, अगर 20 परसेंट एक सौ बीस है तो 120 परसेंट कितना होगा, ये हम लोग का फाइंड करना है। तो हम लोग इसे वन परसेंट भी फाइंड कर लेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे 120 डिवाइडेड बाई ट्वेंटी आएगा कि नहीं, ये इंटू में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। ये ये इंटू में है ना आपस में, मतलब कोई नंबर के साथ वन के साथ इंटू में, तो इधर आएगा तो डिवाइड, अगर डिवाइड होगा तो कितना वन percentage बराबर कितना हो जाएगा सिक्स, वन परसेंट बराबर हम लोग कितना आ गया सिक्स आ गया। ट्वेंटी परसेंट का वैल्यू दिया हम लोग का एक सौ बीस, तो वन परसेंट का वैल्यू कितना हो गया सिक्स। उसके बाद हम लोग क्या बोला है कि एक सौ बीस परसेंट बराबर क्या होगा, एक परसेंट बराबर हम लोग का सिक्स आ गया तो एक सौ बीस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा सिक्स इंटू एक सौ बीस होगा, होगा कि नहीं होगा। देखिए यहाँ वन परसेंट बराबर सिक्स, तो एक सौ बीस में हम लोग कितना से इंटू कर देंगे, सिक्स से कर देंगे, यानी कितना हो जाएगा यहाँ पे सात सौ बीस, ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू, यानी कि सात सौ बीस, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा यहाँ पे, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। समझ में आया ना। इसको ऐसे ही करना है कि हम लोग को यहाँ पे दिया है कि किसी संख्या का बीस परसेंट, कोई भी संख्या उसको छोड़ दीजिए, कोई जरूरत नहीं संख्या लेने का, यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट percentage पकड़ेंगे। ट्वेंटी परसेंट कितना एक सौ बीस है, तो एक परसेंट हम लोग निकाल लिए कितना सिक्स परसेंट, सिक्स होगा, एक परसेंट बराबर सिक्स होगा, तो हम लोग का एक सौ बीस परसेंट मतलब एक परसेंट बराबर वैल्यू निकाल लिए तो एक सौ बीस में इंटू कर देंगे सिक्स का, तो कितना हो गया सात सौ बीस, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे दिया है thirty percent of x is seventy two, the value of x is, यानी कि किसी संख्या का थर्टी परसेंट कितना है, थर्टी परसेंट कितना है, यहाँ पे thirty percent of x is seventy two, मतलब थर्टी परसेंट एक्स छोड़ दीजिए, यहाँ पे कोई नंबर नहीं लेना आप लोग को, Percentage के साथ डायरेक्ट वैल्यू को कंपेयर कीजिएगा। तो thirty percent of x, x छोड़ दीजिए, इज सेवेंटी टू, मतलब थर्टी सेवन, थर्टी परसेंट बराबर कितना हम लोग का है, सेवेंटी टू है, ठीक है ना, थर्टी परसेंट बराबर सेवेंटी टू। तो हम लोग का जानते हैं कि कोई भी नंबर कितना Percentage होता है, हाईएस्ट कितना होता है, हंड्रेड परसेंट हाईएस्ट होगा। तो थर्टी परसेंट बराबर सेवेंटी टू है, तो वन परसेंट बराबर यहाँ से निकाल लीजिए कितना होगा, सेवेंटी टू बाई थर्टी होगा कि नहीं होगा। तो किसी भी संख्या को अगर हम लोग को निकालना है तो Percentage जब जब भी रहेगा तो हंड्रेड परसेंट लेंगे। तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट लेते हैं, एक परसेंट बराबर इतना है तो हंड्रेड बराबर कितना हो जाएगा, seventy two by thirty into hundred होगा कि नहीं होगा। थर्टी टू यहाँ पे इंटू में था तो इधर डिवाइड में हो गया। अब भाई वन के बराबर इतना आया तो वन का जितना वैल्यू होता है जो रहता है उसे इंटू कर देते हैं। तो यहाँ पे जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, थ्री से करेंगे तो कितना बार में जाएगा ट्वेंटी फोर, यानी कि two twenty four into ten करेंगे तो कितना आ जाएगा टू फोर्टी, यानी कि ऑप्शन नंबर हम लोग इसमें कौन सा करेक्ट होगा, यानी ऑप्शन नंबर इसमें बी करेक्ट होगा। समझ में आया ना। यहाँ पे क्या करना था हम लोग को, डायरेक्ट यहाँ एक्स को छोड़ दीजिए, एक्स नहीं चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट Percentage से नंबर को कंपेयर करेंगे जो संख्या दिया रहेगा। तो यहाँ पे थर्टी परसेंट बराबर इतना दिया तो एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा हम लोग का, होगा कि नहीं। उसके बाद कोई भी संख्या होता है तो हंड्रेड परसेंट होता है, Percentage जब भी लेंगे आप लोग हंड्रेड में लीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, इसको सा, इसके साथ इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि इसको कट करने के बाद क्या आ जा रहा है ट्वेंटी फोर इंटू टेन यानी कि टू फोर्टी, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं question, half of one percentage. Next question क्या दिया है, half of one percent written as a decimal is. हम लोग का हाफ जो है, हाफ हाफ का वन परसेंट जो होगा उसको हम लोग कैसे लिखेंगे। यहाँ पे देखिए वन परसेंट बराबर क्या लिख सकते हैं हम लोग, वन Percentage बराबर कितना लिख सकते हैं आप लोग बताइए। वन Percentage मतलब, मतलब मैंने आप लोगों को बताया Percentage जहां भी दिख जाएगा आप लोग क्या देंगे, वन बाई हंड्रेड देंगे, है कि नहीं। मैंने शुरुआत में ही आप लोग स्टार्टिंग में ही बताया मैंने कि Percentage जहां भी दिखेगा वन बाई हंड्रेड आप लोग को देना है। तो यहाँ पर वन Percentage मतलब one into one by hundred, इसका वैल्यू यही तो होगा ना, वन हो गया, Percentage का वैल्यू क्या होगा वन बाई हंड्रेड होगा कि नहीं होगा। उसके बाद क्या यहाँ दिया है कि half of one percent, half of one percent कितना हो जाएगा, half of one percent one by two हो जाएगा। वन परसेंट का हाफ लेंगे तो कितना होगा, हाफ ही होगा। एक का हाफ अगर लेते हैं तो हाफ ही होगा उसका, दो से डिवाइड कर देंगे तो हाफ हो गया, यानी कि हाफ Percentage तो हम लोग यहाँ भी वन बाई टू कर देंगे। तो टोटल वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखिए तो ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो वन, नीचे टू हंड्रेड। तो हम लोग का वैल्यू दिया है पॉइंट में, तो हम लोग क्या देखेंगे, इसको डिवाइड करके देखेंगे क्या आ रहा है। अगर डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे अगर हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो पहले पॉइंट दीजिए तो जीरो आएगा, फिर हम लोग को एक जीरो देंगे तो और एक जीरो आएगा, तो अब फिर भी हम लोग का नहीं जा रहा है, यहाँ तो ऊपर एक सौ है, नीचे कितना है दो सौ है, है कि नहीं, तो जाएगा, तो फिर एक जीरो दे दीजिए, तो यहाँ भी फिर एक जीरो देंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइव, यानी कि वैल्यू इसका आंसर कौन सा करेक्ट होगा, आंसर इसमें सी करेक्ट होगा। देख लीजिए मैं आप लोगों को भाग कैसे देना वो मैं बता दे रहा हूँ। स्टार्टिंग में हम लोग क्या में भाग देना था, स्टार्टिंग में हम लोग का भाग देना था वन बाई टू से टू हंड्रेड में, ये इसमें भाग देना था हम लोग का वन बाई टू हंड्रेड में, तो हम लोग टू जो रहते हैं नीचे उससे भाग करते हैं टू हंड्रेड में, किससे, वन से, ये टू हंड्रेड से वन से तो भाग जाएगा नहीं, तो हम लोग पॉइंट लाएंगे तो यहाँ क्या आएगा, जीरो आएगा, लेकिन एक जीरो देने से भी काम हो रहा है यहाँ पे नहीं हो रहा है, तो फिर एक हम लोग जीरो देंगे तो यहाँ भी आपको जीरो देना पड़ेगा। अगर यहाँ जीरो एक बढ़ाएंगे तो ऊपर भी एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे फिर भी डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो फिर एक जीरो देंगे तो यहाँ भी एक जीरो देना पड़ेगा। अभी देखिए तो अगर 200 से हम लोग करते हैं तो थाउजेंड लाने के लिए कितना से इंटू करना पड़ेगा, फाइव से, तो फाइव यहाँ दीजिए और वन थाउजेंड यहाँ कैंसिल आउट हो गया ना, तो यानी कि हम लोग क्या होगा point zero zero five, option number C यहाँ करेक्ट है, ठीक है ना, सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है हम लोग का, यहाँ दिया what is twenty seven percent of thirty six percent of five by nine of four four thousand five hundred. तो यहाँ पर आप लोग देखिए ऑफ ऑफ जहाँ दिया आप लोग इंटू दे दीजिएगा, जहाँ भी ऑफ दिया क्या देंगे, इंटू देंगे। तो यहाँ पे क्या दिया है ट्वेंटी सेवन परसेंट दिया ना, उसके बाद दिया हम लोग का ऑफ दिया, इसका मतलब इंटू थर्टी सिक्स परसेंट, हिंदी में का होगा, जहाँ ऑफ है हिंदी में का होगा, तो यहाँ का जहाँ आएगा वो आप लोग इंटू दीजिएगा, और इंग्लिश में ऑफ होगा वहाँ पे इंटू देना हम लोग को। थर्टी सिक्स परसेंट ऑफ दिया तो फिर इंटू फाइव बाई नाइन हो गया। उसके बाद ऑफ मतलब यहाँ पे देख लीजिए जहाँ भी ऑफ दिखेगा आप लोग इंटू दे देना है, बस इतना ही करना है इसमें। और जहाँ हिंदी में का दिखेगा आप लोग को इंटू देना है। तो Percentage का मैंने वैल्यू बताया क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन बाई हंड्रेड होगा कि नहीं होगा, one by hundred ultimately twenty seven से इंटू वन से करेंगे तो ट्वेंटी सेवन ही आएगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स बाई हंड्रेड, और यहाँ क्या five by nine into four five double zero. यहाँ देखिए दो जीरो से दो जीरो एक कैंसिल हो जाएगा क्योंकि वो ऊपर है और ये नीचे है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया। अभी नाइन से नाइन से कितना टाइम्स में जाएगा, फाइव टाइम्स में हो गया ना। अभी उसके बाद फाइव से कितना बार में ये जाएगा, ट्वेंटी टाइम्स में, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव, फाइव से कितना बार में जाएगा, फाइव से अगर करेंगे तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी कि हम लोग का ऊपर क्या बच गया twenty seven into thirty six. सब तो कैंसिल हो गया कि नहीं, ये भी कट गया और ये भी कट गया, तो ये बस दो नंबर बच गया और नीचे ये ये दोनों कैंसिल हो गया, तो क्या बचा है नीचे फोर है कि नहीं, फोर बचा है तो फोर से ये कट जाएगा, फोर से कितना नाइन टाइम्स में, फोर वन जा फोर, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, यानी कि हम लोग क्या बच गया ट्वेंटी सेवन इंटू नाइन। इसको अगर इंटू करते हैं तो क्या आएगा, देखिए ट्वेंटी सेवन नाइन जा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन टेन जा कितना होता है टू सेवेंटी, उसमें ट्वेंटी सेवन माइनस कर दीजिए। इसको कैसे हम लोग करते हैं, देखिए अगर ट्वेंटी सेवन नाइन है तो नाइन से इंटू नहीं करके हम लोग क्या कर देंगे, टेन से इंटू करके कितना हो जाएगा, टू सेवेंटी हो जाएगा, और माइनस ट्वेंटी सेवन कर दीजिए, कितना हो जाएगा यहाँ पे थ्री आ जाएगा, और यहाँ पे सिक्स है तो फोर आ जाएगा, और यहाँ पे टू, टू फोर्टी थ्री। इसको डायरेक्ट ऐसे किया जाता है, ठीक है ना। जब भी नाइन वन आ जाता है तो हम लोग ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि हम लोग यहाँ पे दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद कितना है टू फोर्टी थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा इसमें, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे क्या किया हम लोग, जितना का का यानी ऑफ का वैल्यू दिया था हम लोग सबको मल्टीप्लाई कर दिए, Percentage जहाँ दिखा वहाँ पे डिवाइड दे दिए हम लोग, डिवाइड करने के बाद डिवाइड हंड्रेड दिए, उसके बाद दो जीरो से दो जीरो कैंसिल किए हैं, उसके बाद हम लोग फाइव से इसको कट किए तो नाइन से कटे कट किए तो फोर्टी फाइव, फाइव टाइम्स में फाइव से ट्वेंटी टाइम्स, फिर फाइव से फोर टाइम्स कट हुआ। उसके बाद हम लोग ऊपर बच गया twenty seven into thirty six और नीचे क्या बचा था फोर, तो फोर। उसके बाद फिर देखें कि थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड किया जा सकता है कितना टाइम्स में, नाइन टाइम्स में, तो उसके बाद ट्वेंटी सेवन इंटू नाइन कर दिए टू फोर्टी थ्री, ठीक है ना। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे question number next, when sixty is subtracted from sixty percent of a number the result is sixty then the number is. मतलब यहाँ पे क्या क्वेश्चन में दिया है कि अगर हम लोग साठ को किसी नंबर से सिक्सटी परसेंट से घटाया जाए, सिक्सटी परसेंट से किसी साठ नंबर को घटाया जाए तो रिजल्ट भी साठ ही होता है, ये क्वेश्चन में बोला है। तो हम लोग का कौन सा इसमें आंसर करेक्ट होगा, यहाँ पे ऑप्शन के थ्रू भी चेक कर सकते हैं हम लोग, हंड्रेड ट्वेंटी, हंड्रेड फिफ्टी, हंड्रेड एटी और टू हंड्रेड दिया है। तो यहाँ पे देखिए जनरली यहाँ पे दिख रहा है कि हम लोग का सिक्सटी परसेंट में क्या माइनस करेंगे कि रिजल्ट सेम आ जाए, ठीक है। अगर ऐसा क्वेश्चन तीनों सेम आ गया, आया कि नहीं सेम, अगर सेम आ गया तो आप लोग देखिए यहाँ क्या कर सकते हैं, सिक्सटी Percentage सिक्सटी मतलब सिक्सटी परसेंट दिया, इसका मतलब क्या सौ में साठ, यही होता है ना। सिक्सटी परसेंट मतलब क्या होता है सौ में सिक्सटी। यहाँ पे हम लोग का अगर सौ में सिक्सटी हो रहा है तो सिक्सटी से सिक्सटी माइनस कर देंगे तो जीरो आ जाएगा, यानी कि हम लोग अगर टू हंड्रेड यहाँ करेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ बीस होगा, और एक सौ बीस में से सिक्सटी माइनस करेंगे तो क्या बचेगा सिक्सटी बचेगा, यानी कि हम लोग का संख्या क्या होगा टू हंड्रेड होगा, होगा कि नहीं होगा। इसको ऑप्शन के थ्रू भी पकड़ सकते थे, यानी कि ऐसे भी आप लोग समझ सकते हैं यहाँ सिक्सटी दिया है या सिक्सटी परसेंट दोनों का अगर माइनस कर देंगे तो जीरो आ जाएगा। Percentage में मतलब कोई भी वैल्यू दिया इसका मतलब दिखा रहा है कि सौ में उसको इतना मिल रहा है, अगर फाइव परसेंट दे रहा है इसका मतलब हंड्रेड में इसको कितना मिल रहा है फाइव मिल रहा है, इसका मीनिंग ये हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग का दिया था सिक्सटी परसेंट में सिक्सटी माइनस करने के बाद सिक्सटी बच जा रहा है, तो सिक्सटी परसेंट में हम लोग सिक्सटी माइनस किए फिर सिक्सटी बच गया, ठीक है ना कि ठीक है कि नहीं। देखिए सिक्सटी परसेंट में सिक्सटी माइनस किए तो सिक्सटी बच गया। तो अगर हम लोग सौ अगर वैल्यू लेंगे तो सौ का वैल्यू कितना होगा साठ होगा, साठ में साठ माइनस करेंगे तो सिक्सटी बचेगा नहीं बचेगा। तो यहाँ पर टू हंड्रेड लेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी से हम लोग अगर सिक्सटी माइनस करते हैं तो क्या बच जा रहा है सिक्सटी, यानी कि हम लोग का कौन सा करेक्ट होगा टू हंड्रेड करेक्ट होगा। इसको इस तरह से आप लोग पकड़िएगा, अगर दूसरे तरीके से मैं बताऊंगा तो थोड़ा ट्रिकी हो जाएगा, तो इसीलिए इस तरीके से आप लोग पकड़िएगा। यहाँ पे हम लोग क्या हंड्रेड का सिक्सटी होता है, टू हंड्रेड का one twenty, one twenty sixty subtract कर देंगे तो सिक्सटी बच गया, यानी ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा करेक्ट था इसमें ऑप्शन करेक्ट होगा आप लोग का डी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग क्या दिया है, in an in a village thirty percent of the population is literate. If the total population of the village is six thousand six hundred then the number of literate is. मतलब यहाँ पे हम लोग क्या फाइंड करना है कि थर्टी परसेंट एक गांव में तीस परसेंट जो आदमी है वो शिक्षित है। तो यहाँ पे टोटल शिक्षित का संख्या दे दिया हम लोग कितना, टोटल शिक्षित का संख्या दे दिया है छः हज़ार छः सौ टोटल शिक्षित है, ठीक है। टोटल क्या उस गांव में टोटल पॉपुलेशन है, सॉरी टोटल पॉपुलेशन मतलब टोटल संख्या उस गांव में इतना है, उसमें थर्टी परसेंट शिक्षित है। तो हम लोग क्या करेंगे, टोटल पॉपुलेशन मतलब हंड्रेड परसेंट यही होता है ना। टोटल अगर दे दिया इसका मतलब हंड्रेड परसेंट दिया है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर हम लोग कितना दिया है, छः हज़ार छः सौ दिया है। समझ में आया कि नहीं। हम लोग का लिटरेट निकालना है कि कितना आदमी उसमें पढ़ा लिखा है यानी लिटरेट है। तो हंड्रेड परसेंट बराबर हम लोग का सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है, तो वन परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, six thousand six hundred divided by hundred, दो जीरो दो जीरो यानी कि सिक्सटी सिक्स। ये वन परसेंट बराबर कितना आ गया हम लोग, सिक्सटी सिक्स आ गया, ठीक है। यानी हंड्रेड परसेंट बराबर हम लोग का क्या था, छः हज़ार छः सौ था, वन परसेंट बराबर कितना हो गया, सिक्सटी सिक्स हो गया। तो यहाँ पे हम लोग का निकालना है कि लिटरेट कितना है। इलिटरेट होता तो अलग होता, यानी कि देखिए अगर लिटरेट थर्टी परसेंट है तो इलिटरेट कितना होगा, इलिटरेट कितना होगा, हंड्रेड माइनस थर्टी यानी कि सेवेंटी परसेंट। लेकिन यहाँ पे हम लोग का पूछा क्या है कि लिटरेट कितना है, तो लिटरेट डायरेक्ट यहाँ पे दे दिया थर्टी परसेंट लिटरेट है, तो वन परसेंट बराबर इतना है तो थर्टी परसेंट बराबर क्या क्या होगा बोलिए, तो सिक्सटी सिक्स इंटू थर्टी हो जाएगा, होगा कि नहीं। वन वन बराबर इतना है तो थर्टी बराबर कितना हो जाएगा, इंटू कर देंगे हम लोग, यानी कि क्या हो जाएगा यहाँ पे सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन नाइनटीन, यानी नाइनटीन एट्टी, उन्नीस सौ अस्सी, यानी ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। समझ में आया ना। अगर इलिटरेट पूछा होता अगर हम लोग का तो हंड्रेड में लिटरेट को माइनस कर देते हैं यानी कि सेवेंटी, उसके बाद सेवेंटी में हम लोग सिक्सटी सिक्स को इंटू कर देते तो क्या आ जाता हम लोग का इलिटरेट जो थे उसका वैल्यू निकल जाता है। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल हुआ होगा। इफ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पे न्यू है या फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोग पास आसानी से नोटिफाई हो जाए और आप लोग इजीली वॉच कर सके। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.